नमस्कार, विराट 24 न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं कांची बजाज। रीवा का केंद्रीय जेल अपने कारनामों के लिए आए दिन चर्चा में रहता है। कई बार पैसा उगाही से लेकर मारपीट करने के आरोप लग चुके हैं। इतना ही नहीं, जेल में बंद रहते आरोपियों ने हत्या जैसी साजिश रच चुके हैं। ताजा मामला एक बार फिर सुर्खियों में है। दरअसल केंद्रीय जेल रीवा सजायाफ्ता बंदी राजू शुक्ला पिता ईश्वर दीन शुक्ला निवासी पाली थाना बैकुंठपुर की गत दिवस संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी। परिजनों ने मारपीट कर हत्या करने का आरोप लगाया था, जिसकी जांच की जा रही है। कार्रवाई न होने के चलते परिजनों ने 181 में शिकायत कर दी, तो जेल प्रबंधन परिजनों को धमकी दे रहा है। दरअसल परिजनों ने उक्त मामले की शिकायत पुलिस अधीक्षक से लेकर डीजी जेल तक की, लेकिन उन्हें न्याय नहीं मिल रहा। पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुंचे मृतक के बेटे ने बताया कि जब वो पिता से जेल में मिलने जाता था तब उनके द्वारा बताया जाता था कि जेल अधीक्षक SK Upadhyay, Rajesh Agnihotri, jailer Prashant Chauhan चक्कर, अधिकारी विवेक मौर्य फार्मासिस्ट के द्वारा उन्हें प्रताड़ित किया जाता है। अगर उन्हें 1 लाख रुपए नहीं दिए जाएंगे तो जान से मार देंगे। और कुछ दिनों के बाद परिजनों को जानकारी हुई कि उनकी मौत हो चुकी है। हालांकि जेल प्रबंधन ने ये बताया था कि हालत गंभीर है, लेकिन डॉक्टरों ने बताया था कि मृतक अवस्था में जेल से अस्पताल लाया गया था। 181 की शिकायत काटने के लिए केंद्रीय जेल रीवा के लैंडलाइन नंबर 07662252563 से फोन कर धमकी दी जा रही है। पहले तो फोन करने वाले ने प्रलोभन दिया कि तुम्हारे बच्चों को मदद की जाएगी, लेकिन जब मृतक की पत्नी और भतीजे ने ठोस जवाब दे दिया कि उनके पति और पिता को जीवित लाया जाए, उसकी कीमत वो चुकाने के लिए तैयार हैं, तो धमकी दी गई, जिसकी शिकायत परिजनों ने वरिष्ठ अधिकारियों से करते हुए अपने जान, माल और सुरक्षा की गुहार लगाई है। आइए पहले आपको सुनाते हैं वो ऑडियो जिसमें जेल प्रबंधन के द्वारा धमकी दी जा रही है।
एक सीएम हेल्पलाइन थी जो उसमें L4 L3 में गई थी, तो इसमें कार्रवाई हुई है, जांच कार्रवाई प्रस्तावित हो गई है, माननीय न्यायालय न्यायाधीश द्वारा जांच की जा रही है महोदय द्वारा।
हाँ। हाँ,
हाँ, तो उसमें आप लोगों का कथन हो गए अभी कि नहीं हो पाए हैं?
हो गए हैं।
अच्छा, तो फिर आप उस शिकायत को थोड़ा सा कुछ विचार करिए, क्या कर लिया जाए।
क्या विचार करें?
आप अब जैसा कहें कार्रवाई प्रोसेस में है, जो भी वहाँ से निर्देश होगा तो फॉलो तो ऑलरेडी चल रही है प्रक्रिया, तो दो दो जगह काहे को जांच चले, मेरे कहने का मतलब ये था।
अच्छा, आपका मैं मर्डर कर दूं उसके बाद फिर बताएं कि वो क्या सोचे।
नहीं ठीक है, वो तो ठीक है, आपका कहना सही है।
नहीं क्या है
देखिए क्या है कि ये न्यायिक प्रक्रिया है, हम लोग कर्मचारी हैं। देखिए आप जो निर्देश रहते हैं प्रक्रिया।
तो आपको क्या दिक्कत है? आप कर्मचारी कर्मचारी रहे आइए ना।
अच्छा चलिए तो ठीक है। वो एक्चुअल में अग्निहोत्री साहब ने बोला था कि शायद आपसे बात हो गई थी।
अग्निहोत्री तो बहुत होशियार हैं।
हाँ, वही लगा मुझे कि शायद आपसे बात हो गई है।
हाँ हाँ, बोलिएगा, बात करें आके सामने मेरे, तो फिर हम बात करेंगे उनसे अच्छे से।
अच्छा, उन्हीं से बात करना है ना आपको?
हाँ हाँ, बात कराइएगा सामने, कभी भी मिले कहीं भी।
चलिए ठीक है, मैं करवाता हूँ बात, ठीक है ना भैया?
हाँ बोल दीजिएगा, हाँ बोल दीजिए।
Okay okay okay.
सुना आपने किस तरह से जेल प्रबंधन शिकायत वापस लेने का दबाव बना रहा है। आइए एक और ऑडियो आपको सुनाते हैं जिसमें दबाव बनाते हुए धमकी दी जा रही है और साथ ही प्रलोभन भी दिया जा रहा है और ये भी खुलासा किया जा रहा है कि 181 में शिकायत करने से कुछ नहीं होता है, जो मध्य प्रदेश सरकार के 181 की पोल खोल रहा है।
जी स्थिति क्या है, देखिए आप भी समझ सकते हैं कितनी हो जाती है स्थिति खराब। तो आप इसे यही है कि आप अगर जो अपनी शिकवा शिकायत में काम क्या है बिगड़ता बनता नहीं है ना।
जी।
अब क्या है कि देखिए यहाँ पे जैसे आप कह रहे हैं राघवेंद्र अग्निहोत्री जी ऐसे हैं ऐसे हैं ऐसे हैं, तो वो है तो उनका तो सरकारी कर्मचारी है। अब वो नहीं है तो आपकी समस्या का समाधान हो गया, आपका भुगतान किया जाएगा, जो भी हो चुकेंगी प्रशासन से सुविधाएं मिलेंगी।
नहीं तो मैं तो प्रशासन से ये कहती हूँ कि अगर जान के बदले पैसा दे दे तो जान आ जाए तो हम दे देते हैं, जान ले आते हैं।
नहीं देखिए, नहीं यही तो है कि अगर जो ऐसा हो सकता तो कोई काहे के लिए खत्म होता, आप बताइए। वो तो ईश्वर के हाथ में रहता है, कोई कारण बन जाता है। अगर जो ये आप ही बताइए सब कुछ पैसे में हो जाता तो आदमी खरीद न लेता दूसरा जीवन।
नहीं वो तो है पता है, लेकिन नहीं जैसे आप लोग बोले सहायता राशि दी जाएगी, ठीक है, हमें वो पता है कि सहायता राशि सरकार देगी।
सहायता राशि बस नहीं, आपको यही पता है सहायता राशि आपके साथ पूरी सांत्वना रखी जाएगी और उसका बेनिफिट आपको आज अभी भले नहीं दिख रहा, बाद में दिखेगा, है ना।
जी।
तो आप अगर जो शिकवा शिकायत करी तो कोई लिखने को तैयार ही नहीं हो कभी जेल विभाग। भाई आपको
वो तो हमें पता है क्योंकि हम लोग गरीब आदमी, हम लोग के पास इतना पैसा नहीं, कौन सा सरकारी नौकरी रखी है कि हम लोग जाके पैसा फेंकेंगे तो काम हो जाएगा।
ऐसा कौन नहीं, यही तो है हर जगह पहले काम।
हाँ, इसीलिए हम लोग हेल्पलाइन पे फोन लगाएं कि वो शायद ना ले, अगर वो भी ऐसे करते तो क्या करेंगे हम लोग, घर में ही मट्टी चाटेंगे ऐसे से, और किसी को ले जाएंगे तो जेल में बंद करके मार डालेंगे।
अरे ऐसी कोई बात नहीं, नहीं आप ऐसा अन्यथा ना सोचें।
हाँ,
ऐसा ये क्या है
अन्यथा नहीं सोच रहे, लेकिन जो हमारे ऊपर बीत रहा है तो आपको पता ही होगा। अगर आपके रिलेशन में कभी कोई दुखी होगा तो आप जाके पूछिए ना। अब बच्चे, दो बच्चे एक लड़की लेके हम कहाँ भटके।
तो भाई क्या कह रहे हैं कि अगर जो हम, आप ही बताइए, आप एक व्यक्ति हैं, अगर जो आप मेरी शिकायत की नॉर्मली तरीके से, तो कभी मदद का नंबर आया तो क्या हम लिख पाएंगे कि आपको मदद दी जाए?
मैं तो ये बोलती हूँ कि जब सेंट्रल जेल बना है तो उसमें ऐसा काम ही क्यों होता है, क्योंकि सरकार तो उनको सबको पैसा देती है। ये घूसखोरी भ्रष्टाचारी क्यों करते, लोगों की जान ले रहे हैं, उनके घर के बारे में सोचे।
जो करेगा वो भरेगा,
कब भरेंगे? हमें भी चाहिए ना कि वो भरे तो हमें खुशी मिले।
यही जो करेगा वो भरेगा, उसके लिए आप निश्चित रहिए। और हम लोग पता है ना कि हम लोग, मैं पर्सनली आपसे बता रहा हूँ कि आप लोगों के सहयोग में पूरे तरीके से खड़े रहेंगे। और ये है कि अगर शिकवा शिकायतें रहेंगी तो मैनेज फिर नहीं हो पाता है। फिर अगर हम कुछ अच्छा भी लिखना चाहेंगे तो ये हो जाएगा कि भाई यार ये इन्होंने ऐसे ऐसे किया था, उनके फेवर में लिखना, वो हो जाता है थोड़ा सा, है ना।
तो इनको नौकरी तो निकाला जा सकता ना।
वो बताए ना कि जो गलत करेगा, देखिए आपके पति जी वो पास साफ से सब कुछ थे, हम ये नहीं कहते हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ किया होगा जिसकी सजा उनको जेल में मिली आके। अगर जो
नहीं वो किए तब उनको सजा मिली, ठीक है, हम वो मानते हैं, लेकिन
हाँ बस अगर जो करप्शन यहाँ जेल में होगा, जो करप्शन करेगा उसको सजा मिलेगी, उसकी जांच चल रही है। अब उसके लिए किसी को आप दोषी बना दें कि नहीं पूरा वो है, तो किसका नुकसान होगा? हम कहते हैं अगर मैं कोई गलत काम करूंगा तो मुझे सजा मिलेगी, है ना।
तो हम ये सोचते कि हमारे पति इतने मतलब वो किए कि उनको इतना जल्दी सजा मिल गई, बाकी जो वो,
नहीं, तो पास क्या जन्म विवाह मरण गति होई, जो जहाँ लिखा तहाँ तक होई, ये मृत्यु और जन्म निश्चित है। आपके पति देव केवल इतने दिन के ही साथी थे।
लेकिन इन लोगों को बताना चाहिए ना, उनको तो 3-4 दिन पहले मार डाले थे।
हाँ, हम अगर ये आप बताइए,
जब हम लोग फोन लगाते तो बातें नहीं कराते थे, बोलते थे घूमने गए हैं।
यही तो रीजन है ना, जो जैसा किया देखिए उसके सजा पाएगा, चाहे मैं हूँ चाहे आप हूँ चाहे कोई भी हो। गलत कह रहे हैं। अगर जो सीएम हेल्पलाइन में करने से सजा पा सकते तो आप ये रहिए, आप इसको चालू ही रखिए, पर सीएम हेल्पलाइन से शिकायत करने से किसी को सजा नहीं मिलती है। सजा मिलती है उसको ऊपर वाला देता है। हम आप
वो तो देगा ऊपर वाला सही, जिसकी आत्मा दुखी है तो वो देगा उसी को, और उससे ज्यादा देगा कि वो याद करेंगे कि हाँ
बस वो पा चुके हैं। आप यही तो नहीं जानते हैं, जो जैसा करता है वो भरता है। उनको आप यही तो आप नहीं जानती हैं अभी, आप वो मतलब जानती नहीं क्या क्या कितना दुख में है वो लोग।
उनको क्या मिला, अभी तो कुछ नहीं मिला। वो तो हमें पता है, वो रिलेशन में आते हैं शायद है, हम लोग रिलेशन में आते हैं वो अग्निहोत्री जी।
हाँ हाँ,
हाँ, तो उनकी तो पत्नी पहले से बीमार है तो उसको हम नहीं लेते, लेकिन अब ये बीमार हो तो हम जाने कि हाँ भगवान सजा दे रही है, तब ना पता चले उनके बीवी को, इनको भी पता चले कि क्या होता है, कैसे प्राण निकलते हैं।
नहीं तो नहीं, उसका भी होगा मैडम, बताए ना, जो चाहे कोई भी हो।
हाँ?
आप निश्चित रहिए, आपके साथ पूरे सहयोग से 100% 100 तरीके से आपका पूरा जेल प्रशासन सहयोग करेगा, असहयोग में है।
कि जी
और पहली चीज, आप भी तो ब्राह्मण है, हम भी ब्राह्मण हैं, है ना, तो आपके सहयोग में चूंकि कोई कहीं पूछता नहीं है, है ना, तो इसलिए आपकी जितनी मदद हो सकेगी आपकी पूरी आर्थिक सहायता की जाएगी।
जी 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 जी।
और सीएम हेल्पलाइन में अगर करेंगे तो हम खुद भी नहीं ले सकते कुछ अच्छा। अगर तो आपका गुडविल अच्छा रहेगा तब ना अपन अच्छा लिख पाएंगे।
लेकिन वो तो है मान लीजिए, लेकिन हमें जब तक इनको सजा न मिलेगी तो हमारी आत्मा भी संतुष्ट नहीं होती ना।
तो आप कर दीजिए, किए तो थे। आपकी शिकायत जानते कब से है?
हाँ।
आपकी ये शिकायत है 18/3, 6 महीने हो गए। तो शिकायत करने को नहीं मिलता है। अगर जो आपको बताना कि पूरा प्रोत्साहन चाहिए तो उसके लिए आपको इतना वो करना पड़ेगा कि सीएम हेल्पलाइन चाहे आप खुशी खुशी नहीं तो फिर आप, हम कह रहे हैं हम सारे दस्तावेज दे देंगे, जो जांच रहेगी उसको बढ़ा देंगे, बस इतना कर सकते हैं। पर लास्ट में जानती क्या निकलेगा, जब अभी आप नहीं सुनेंगे फिर कल आप कहेंगे तो हम भी नहीं सुनेंगे।
तो हमें पता है जब साल भर से बंद थे तो कोई नहीं सुना, तो अब
तो अब वही नहीं तरह अब जो दूसरा कर्मचारी दूसरा आदमी लग गया तो आपकी मदद के लिए लगा है दूसरा आदमी, यानी कि नहीं उनके पास चोरों की सरकार न रहती, साहूकार अब आया है। आप टेंशन लीजिए, आपके साथ पूरी सहयोग रहेगा और मदद की जाएगी
हाँ, तो आप मेरी मदद क्या कर सकते हैं?
जितना हो सकेगा। आपको जो समस्या रहेगी बिल्कुल जेल विभाग द्वारा, जेल प्रबंधन द्वारा आपकी पूरी मदद सहायता की जाएगी।
तो सहायता में क्या रहेगा आप ही बताइए अब।
मदद में आपको जो सहयोग राशि का भुगतान है आपके बच्चे को पढ़ने लिखने के लिए है, वो आपको है ना, अगर जो आप बेरोजगार हैं तो कहीं ना कहीं व्यक्तिगत माध्यम से रोजगार दिलवाया जाएगा।
जी जी
लिखा पढ़ी में नहीं, आप हमारे पास आएंगे, हम आपको बताएंगे, हम आपको रोजगार दिलवाएंगे। लिखा पढ़ी में नहीं, प्राइवेट नौकरी में एक सहानुभूति के तौर पे, है ना।
जी जी।
और अगर शिकायत करेंगे तो हो गया फिर।
तो मेरी तो माँ, अगर आप ऐसे बोलते तो मेरी माँ की, मेरे दो बच्चे हैं, उनके उनके लिए रोजगार आप बताइए।
भाई रोजगार पढ़े लिखे कहाँ तक हैं,
एक पीपीटी कर रहा है, एक कॉलेज किया है, फाइनल है, अब उसको करना था तो हो गया।
कौन से कॉलेज में है?
तो वो श्री राम वहाँ जबलपुर से पढ़ रहा था, बीए किया है, इस साल फाइनल हुआ है। और एक पीपीटी कर रहा जवाहरलाल नेहरू रीवा से।
हाँ हाँ, तो उनके 12वीं में कितने परसेंटेज हैं?
हाँ, 12वीं में तो शायद कम ही है, सेकंड है, 56 उप्पन है।
तो उनको ये बोले कि अपने कॉलेज में स्कॉलरशिप के लिए स्कॉलरशिप मिलेगी, पर ये कि थोड़ा पढ़ाई करेंगे तब ना मिलेगी, सहयोग रहेगा।
जी जी। वो तो हमें पता है कि जब अच्छे परसेंट लाएंगे, पर हो गया, अब पढ़ कहाँ पाते हैं।
अरे अभी ये बताइए, 80% के अलावा भी सहयोग धनराशि आपकी होगी, पर बताना कि सब मिलेगा, थोड़ा पढ़ना तो पड़ेगा और फिर पढ़ाई पढ़ने इसके बाद नौकरी मिल जाएगी। अगर अभी करना चाहें तो प्राइवेट में कहीं ना कहीं जुगाड़ कर देंगे, हम पर्सनली कर देंगे, जेल विभाग नहीं करेगा, है ना। इसके लिए आप पर्सनली ही हो सकता है, आपकी भरपूर मदद की जाएगी।
जी
पता है ना, जिसके जिसके पिताजी है तुम्हें तो पता है, कोई मदद करने वाला नहीं रहता है।
जी।
आप ये सीएम हेल्पलाइन अपनी वापस कर लें, है ना। और अगर तो फिर अग्निहोत्री जी आपकी अब रिलेशन में हैं, अगर तो कोई वो और
अरे वो मेरा रिलेशन वेलेशन कुछ नहीं है, थे जब थे, जब मेरे काम के नहीं तो काहे के लिए रिलेशन है, काहे के लिए कुछ है, कोई नहीं है।
है नहीं, आप बता रहे हैं कि अगर जो कोई रिलेशन में है तो वो साथ कुछ पर्सनली आपका साथ।
उनका रिलेशन उनको मुबारक हो, मेरे लिए कोई नहीं। जब तक उनका रिलेशन लिए थे तब तक वो मर गए थे, अब जिंदा हुए तो काहे के लिए, जब उनकी बारी है तो अब रिलेशन प्रकट।
ये उक्त ऑडियो है जो केंद्रीय जेल रीवा के कारनामों का खुलासा करते हैं और ये सिद्ध करते हैं कि पप्पू शुक्ला के साथ अनहोनी हुई, अब जिसे दबाने के लिए जेल प्रबंधन उनके परिजनों को भी धमकी दे रहा है। अगर जेल प्रबंधन की गलती नहीं है तो परिजनों को धमकाने और शिकायत वापस लेने का दबाव बनाने का कोई सवाल ही नहीं है। इतना ही नहीं, फोन करने वाला ये भी कह रहा है कि जिसने जो किया उसकी सजा पाया। आइए आपको सुनाते हैं घटना दिनांक को संजय गांधी अस्पताल के सीएमओ अतुल सिंह ने क्या जानकारी दी थी।
पिता ईश्वरदीन शुक्ला, उम्र 40 वर्ष, इनका पता सेंट्रल जेल से लाए गए थे। ये हमारे यहाँ मृत्यु अवस्था में लाए गए थे। इसकी सूचना हमने पुलिस चौकी को दे दी, आगे की कार्रवाई पुलिस द्वारा की जाएगी।
अभी तक क्या पाया गया? कोई चोट के निशान दिखे थे ऊपर सामने से?
नहीं, ये तो अब पंचनामा होगा पुलिस कार्रवाई में, उसमें मालूम होगा पोस्टमार्टम में क्या कैसा है। ठीक।
सुना आपने, जेल प्रबंधन ने परिजनों को जानकारी दी थी कि हालत गंभीर है, अस्पताल पहुंचे, लेकिन डॉक्टर सीएमओ अतुल सिंह का कहना था कि मृत अवस्था में पप्पू शुक्ला को अस्पताल लाया गया था। इतना ही नहीं, पप्पू शुक्ला के नाक से खून बह रहा था, सिर के पीछे चोट लगी हुई थी और शरीर के अन्य अंगों पर मारपीट के निशान थे। आइए अब आपको सुनाते हैं मृतक के बेटे ने पूरी धमकी और शिकायत के संबंध में क्या जानकारी दी है।
कृष्णेंद्र शुक्ला।
बताइए क्या घटना घटी थी और किस तरह से अब जेल से धमकियां आ रही हैं?
सर, घटना ये घटी थी कि मेरे पिताजी 307 में राजू प्रसाद शुक्ला जेल में बंद थे। तो उन्होंने जब बंद थे तो उनको मतलब अंदर से प्रताड़ित किया जाता था और बोलते थे कि बेटा, मतलब वो जेलर जो अधीक्षक राघवेश अग्निहोत्री और एस के उपाध्याय और एक दो और थे जो जेलर चक्कर अधिकारी, तो वो सर मतलब पैसे की मांग करते थे। तो जब 2-2 हज़ार 3-3 हज़ार की मांग करते थे तो हम लोग हफ्ते में दे दिया करते थे। उसके बाद जब 11 तारीख को 1 लाख की मांग हुई तो मैं बोला, पापा, मेरे पिताजी बोले कि बेटा 1 लाख की मांग हो रही है जेल के अंदर से, तो 1 लाख की व्यवस्था करवाओ। तो मैं बोला कि पिताजी मैं करवाता हूँ कहीं ना कहीं से। तो मैं बोला 2, 4, 10 दिन लग जाएगा मतलब व्यवस्था करने में, कुछ ज़मीन वमीन गहन करके देंगे। तो जब मैं पता किया कि मेरे पास व्यवस्था नहीं हो पा रही है तो 13 तारीख को शाम को मेरे पिताजी की हत्या कर दी गई जेलर द्वारा।
कैसे पता चला था फिर आप लोग क्या किए?
वहाँ जेल से एक नंबर से फ़ोन आया था कि तुम्हारे पिताजी संजय गांधी में एडमिट हैं। और जब मैं संजय गांधी में गया और एक आध दो घंटे इधर उधर मतलब ढूंढे तो पता चला कि तुम्हारे पिताजी की डेथ हो गई है। जब वहाँ के डॉक्टर से हम लोगों ने पूछा कि मेरे पिताजी कहाँ हैं, राजू प्रसाद शुक्ला, तो उन्होंने बताया कि वो जेल से ही के मृत आए थे। मेरे पास।
कोई शरीर।
सुना आपने, ये केंद्रीय जेल रीवा के कारनामे, जहां अपराधियों को संरक्षण और पैसे की वसूली होती है। ये हम नहीं कह रहे हैं, इसके पहले दर्जनों समाज सेवी अपराधी छूटकर बाहर आए हैं और खुलासा कर चुके हैं। अब देखने वाली बात यह है कि पीड़ित के द्वारा की गई शिकायतों के बाद प्रबंधन पर कुछ कार्रवाई होती है या जेल प्रबंधन की तानाशाही बदस्तूर जारी रहेगी। अपने आसपास की छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए बने रहिए विराट 24 के साथ। हमें दीजिए इजाजत। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।